आज के इस एपिसोड में हम लोग एक पोएम पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है स्क्रैचिंग द टाइगर्स बैक। इस पोएम को लाइन टू लाइन समझेंगे, इसकी एक एक लाइन की हिंदी समझेंगे, जितने भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं उनकी मीनिंग को देखेंगे और एग्जैक्टली पोएम में क्या थीम है, किस चीज़ के बारे में बताया गया उसे यहाँ पे प्रिपेयर करेंगे। तो पेन पेपर लेके बैठ जाएं, तैयार हो जाएं, एक स्टडी मोड में आ जाएं, जिससे कि आपको जो भी चीज़ें यहाँ पे डिफ़िकल्ट लगेंगी उसे आप अपने पास नोट कर सकें। इसके अलावा जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स होंगे उनकी मीनिंग आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी पा सकते हैं, वहाँ से आप भी इसे नोट कर सकते हैं। तो चलिए पोएम को शुरू करते हैं और समझते हैं कि इसमें क्या बताया गया है। रिग्रेटिवली, पोएम यहाँ से स्टार्ट है। Regrettably the tiger is the known for the fierce attack. Regrettably का मतलब होता है बड़े ही दुखपूर्वक के साथ या अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि टाइगर जो है, चीता यानी बाघ, इज़ नोन फॉर, जाना जाता है फॉर फियरस अटैक। फियरस का मतलब है घातक और अटैक का मतलब प्रहार, यानी वो हमला करने के लिए जाना जाता है, एक ऐसा हमला जो जान ले सकता है। फियरस का मतलब जानलेवा या घातक प्रहार। तो इस चीज़ के लिए टाइगर जाना जाता है और हम सभी लोगों ने टाइगर और चीते के विषय में बहुत पढ़ रखा है, बचपन से जानते हैं इसके विषय में कि दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर है, सबसे तेज़ दौड़ता, सबसे ताकतवर है, जो हाथी को भी हरा सकता है। तो वैसे ही चीज़ों के लिए जाना जाता है। फिर आगे कहते हैं कि बट देयर आर डेज, लेकिन एक बार की बात है, देयर आर डेज मतलब ऐसे दिन भी आए, व्हेन द टाइगर सेज, जब टाइगर यानी चीते ने ऐसा कहा, कम हेयर, मेरे पास आओ, एंड स्क्रैच माई बैक, और मेरी पीठ को आके खुजलाओ। कम का मतलब आओ, हेयर मतलब मेरे पास, स्क्रैच का मतलब खुजलाना यानी पीठ खुजाना, माई बैक मेरी पीठ को खुजाओ। तो कुछ एक ऐसे जानवर होते हैं जो कभी-कभी ऐसे मूड में होते हैं कि उन्हें मन करता है कि उनकी पीठ को कोई खुजलाए। आप अगर डॉग को पाले होंगे तो आपको पता होगा कि डॉग अक्सर करके ऐसा होता है, बैठ जाता है और फिर उसके पीठ पे अगर आप सहलाने या खुजलाने लगते हैं तो वो बहुत ही उस चीज़ को इंजॉय करता है। तो वैसे यहाँ पे टाइगर का भी कभी-कभी मूड होता है। His moods vary with meal, लेकिन ऐसा उसका मूड कब होता है, मूड मतलब उसका ऐसा मन कब होता है, जब वेरी विद मील्स, वो पेट भर के खाना खा लेता है। वेरी का मतलब है अलग-अलग मूड होना और मील्स का मतलब भोजन। तो जब वो पेट भर के किसी चीज़ को खा लेता है, भोजन कर लेता है, तो उसका मूड ऐसा हो जाता है कि वो किसी पे अटैक करने के जो है मन नहीं होता उसको। एट टाइम्स, अब इस समय के टाइम में, यानी जब ऐसा उसका मूड होता है, खाना खा चुका है, एट टाइम्स इस समय के टाइम में टाइगर इज नॉट, जो चीता है वो ऐसा नहीं है कि चार्ज विद इलेक्ट्रिसिटी, तो वो पूरे एक्टिव मोड में नहीं होता है। चार्ज्ड विद इलेक्ट्रिसिटी इसका मतलब होता है एक्टिव मोड में होना। जैसे आक्रमण की अवस्था में चीता होता है तो वैसा इस समय के टाइम में ऐसे मोड में अब वो नहीं देखा जा सकता, जब एग्जैक्टली वो पेट भर के खाना खा लेता है खूब अच्छे से। His blood isn't that hot, अब उसका खून भी उतना गर्म नहीं होता है, यानी जब वो खाना खा लेता है, खून गर्म होने का मतलब यहाँ पे वो नहीं है जो खौलता है पानी खौलने के जैसा। यहाँ पे खून गर्म होने का मतलब ये है कि कुछ हाई टेम्पर में होना, एक ऐसे स्वभाव में होना जो किसी पे आक्रमण कर देता है, किसी पे अटैक कर सकता है। तो Tiger को हम सबने देखा हुआ वो इस तरीके का होता है कि उसको देख के ही डर लगने लगता है, क्योंकि हम उसके विषय में बहुत कुछ जानते हैं, बहुत कुछ सुन रखा है कि वो खतरनाक है लोगों के लिए, इस तरह से। फिर आगे कहते हैं कि his blood isn't that hot, वो उसका खून इतना गर्म नहीं है। He feels so lazy that he lazes, वो इतना आलसी महसूस कर रहा है कि that he लेजेस, वह आलस करता है, यानी किसी भी जगह जाने से, चलने से या कुछ भी हरकत करने से इस समय के टाइम में वो आलस कर रहा है जब वो पेट भर के खाना खा चुका है। फिर आगे कहते हैं stays put doesn't go places, अपने आप को एक ही जगह रखता है। स्टेज का मतलब एक ही जगह पर होना, एक ही जगह रहना। डजेंट गो प्लेसेस, किसी भी जगह नहीं जाता, ना तो शिकार करने, ना नदी किनारे, ना कहीं और कुछ, इस तरह से एक ही जगह बैठा बैठा वो बस लेटा आलस करता रहता है। His strips, अब उसके पीठ पर जो पट्टियाँ बनी हैं, डजेंट ब्लेज, वह चमकदार नहीं हो रही हैं, और ब्लेज का मतलब अंगारे नहीं उत्पन्न कर रही हैं। तो जो Tiger की पीठ होती है उसको जब आप देखेंगे तो कुछ ना कुछ हल्की फुल्की वो एक वाइब्रेशन करती रहती है, और वो वाइब्रेशन करने की वजह से जब पट्टियों को हम लोग देखते हैं तो थोड़ा सा झिलमिलाता रहता है, और वो देखने में ऐसे लगता है जैसे आग के अंगारे उत्पन्न हो रहे हैं। तो यहाँ पर उसी के डर की चीज़ों को, उसी के डर की चीज़ें उसमें शामिल होती हैं, इसलिए उसकी जो पट्टियाँ हैं अब ऐसी नज़र नहीं आ रही कि देख के उनको डर लगे या गर्म महसूस हो, ब्लेज कर रही हों। His skin, उसकी जो त्वचा है, स्किन डजेंट ग्लो, अब वो भी चमकदार नहीं है। तो जब Tiger एक्टिव मोड में होता है तो उसका शरीर भी खिला खिला होता है, लेकिन जब वो थोड़ा सा लेजी होता है तो शरीर भी उसका डल हो जाता है। तो ऐसे टाइम में वो थोड़ा सा डल फील कर रहा है, इसलिए उसका जो स्किन है वो भी ग्लो नहीं कर रही है। He feels so lazy that time, वो इस समय के टाइम में इतना आलस महसूस करता है, इतना ज़्यादा आलसी महसूस होता है कि and afternoon and the winter sun turn slow, कि दिन और दोपहरी बीतते चले जाते हैं। आफ्टरनून का मतलब दोपहर और विंटर सन का मतलब ठंड के दिनों में आने वाली जो धूप होती है वो सब धीरे धीरे कम होती चली जाती है, और वो एक ही जगह पर बैठा रहता है, इतना वो आलसी है हो गया है इस समय टाइम में। That ऑटमन इवनिंग, अब एक दिन की बात है, ऑटमन पतझड़ के दिनों की बात है, और इवनिंग उस शाम में थे ये, शाम में Tiger एक जगह बैठा होता है। When for a moment brief, कुछ एक क्षण के लिए लाइट थ्रू द लीव्स, कुछ क्षण के लिए जो लाइट थी यानी प्रकाश, जो सूर्य का प्रकाश है वो थ्रू द लीव्स, पत्तियों से होकर आ रही थी, किसी जगह पे पत्तियों से होकर धूप नीचे की तरफ आ रही थी, पड़ रही थी। तो जब धूप पत्तियों से होकर आती तो आप लोगों ने देखा होगा कि धूप जो है डायरेक्टली पूरी एक परत में नहीं आती है, कहीं कहीं पे पत्तियों की परछाई होती है और जहाँ पर नहीं होती वहाँ पे धूप होती, इस तरह से डॉटेड रूप में दिखाई देता है। तो वैसा एक जगह पे नज़र आया। It's itself is itself black and gold, वास्तव में ये देखने में खुद में काला और चमकीला था, यानी जहाँ पे धूप पड़ी थी वो चमकीला और जहाँ पे नहीं पड़ी थी वो काला नज़र आ रहा था। ब्लैक शैडो, काली जो परछाई थी, गोल्ड लीफ, और उसके अलावा जो पत्तियां चमक रही थी गोल्ड लीफ, that evening उस शाम एज द सन सिंक्स, जब सूर्य डूब रहा था उस समय के टाइम में ऐसा दिखाई दे रहा था। You will not think, तब आप ऐसा सोच भी नहीं सकते, जान भी नहीं सकते कि ऑफ हिम विथ फियर, कि उसके डर के विषय में, यानी चीते के डर के विषय में। And even if you do, यदि आप भी ऐसा उस समय करते हैं या कर सकते हैं, the tiger will be on the far bank, उस समय के टाइम में नदी के पास वो चीता देखा जा सकता है। नॉट हियर, लेकिन अभी के टाइम में वो नहीं है। अभी के टाइम में वो आलसी है, अपने आप में आलस महसूस कर रहा है, इसलिए वहाँ उसे देखा नहीं जा सकता है। फिर आगे कहते हैं कि दैट नाइट, उस रात की बात है, you will not dream of tigers, कि आप सपने में भी टाइगर को नहीं देख सकते हैं। मतलब ये कि उतना लेजी हो गया है कि वो अपनी जगह पे ऐसे बैठा हुआ है कि ना तो वहाँ से निकल के बाहर आ रहा है, ना तो वो शिकार के लिए जा रहा है, ना ही कोई चीज़ करना चाहता है। वो ऐसे मूड में है कि बस वो आलस में एक जगह लेटा रहना चाहता है, उसको आके पीठ कोई खुजलाए, इस तरह का वो बिहेव कर रहा है। फिर आगे कहते हैं as a print of black daggers, जैसे कि उसके पीठ पर भालों जैसे जो निशान बने हैं। डैगर्स का मतलब होता है भाला या बर्छा, और ब्लैक काले काले जो निशान बने होते हैं, प्रिंट का मतलब उसके ऊपर पट्टे या निशान जो बने हुए हैं। एंड गोल्ड डैगर्स, और दूसरी पट्टियाँ जो गोल्ड नज़र आती हैं, सोने के जैसे नज़र आती हैं, वो भाले के तरीके से वो दिखाई देते हैं। एंड इवन इफ़, इसके बावजूद भी, he does not enter your dreams, वो आपके सपनों में आ ही नहीं सकता है। मतलब अगर वो थोड़ा सा लेज़ी हो जाए तो आप उससे डरना बंद कर देंगे। हम लोग जानते हैं कि टाइगर बहुत खतरनाक है, लेकिन कई कई जगह पे आप लोगों ने शायद देखा हो कि कुछ लोग चीता टाइगर को पालते भी हैं, तो वो लोग जो हैं उससे नहीं डरते हैं उतना ज़्यादा जब उसे पालने लगते हैं, तो उनके लिए वो थोड़ा सा डर उत्पन्न नहीं करता है। तो ऐसे के टाइम की बात यहाँ पे की जा रही है। फिर आगे कहते हैं he will do so softly, वो आपके साथ ऐसा बिहेव करेगा बिल्कुल सॉफ्टली, यानी कि व्यवहार ऐसा होगा उसका जैसे दोस्त हमारा हो। ही विल नॉट चार्ज, वो एक्टिव नहीं होगा। ही विल नॉट बैर्ज, ना तो वो दहाड़ रहा होगा, ना आपको काटने खाने दौड़ेगा। एंड इन टू योर स्लीप, और आपके सपने में नहीं आ रहा होगा। ऑल ही विल टेल, और जो कुछ भी होगा वो सिर्फ इतना कहे होगा कि एक ही चीज़ बोलेगा कि you is I am well because I lunched well. वो केवल इतना कहेगा कि मैं ठीक हूँ और इसलिए ठीक हूँ क्योंकि मैंने पूरी तरह से पेट भर के खाना खा लिया है, लंच मैंने अच्छा सा कर लिया। लंच का मतलब है यहाँ पे खाना खा लेना, पेट भर लेना, वेल का मतलब अच्छे से। आई टू, मैं भी, एम मेड बाय गॉड, मुझे भी ईश्वर ने ही बनाया है, मैं भी ईश्वर के द्वारा बना हूँ, तो मुझे भी कभी-कभी थकान लगती, कभी-कभी आलस आता, कभी नींद आती, वो ये बताना चाहता है। आई एम अ सिंबल, मैं भी एक ऐसा प्रतीक हूँ। आई एम लाइक यू, मैं भी तुम्हारी तरह हूँ, यानी किसी भी इंसान के लिए बोल रहा है कि मैं भी तुम्हारी तरह ही बिल्कुल हूँ। तो यहाँ पे देखिए जानवर जितने भी होते हैं उनको भी सी, बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है कि वही चीज़ें उन्हें भी चाहिए होती है कि अगर हम उन्हें थोड़ा सा प्यार करेंगे तो वो हमें भी प्यार करेंगे, अगर हम उनसे थोड़ा नफरत करेंगे तो वो हमसे नफरत करेंगे, अगर हम उन पे अटैक करेंगे तो वो भी हम पे अटैक करेंगे। तो इस मूड को यहाँ पे बताया गया इस तरीके की चीज़ों को। फिर आगे कहते हैं कि बोथ गुड एंड एविल, चाहे वो अच्छे हों चाहे वो बुरे हों, यानी गुड एंड इविल, गुड का मतलब अच्छे, एविल का मतलब बुरे, ड्वेल वह सब एक साथ रहते हैं। ड्वेल का मतलब होता है एक जगह पर रहना या किसी जगह रहना।
I am, आगे बोलते हैं कि इन मी टू, मेरे अंदर भी कुछ ऐसे जो है मन है, प्रताव है, बर्ताव के मेरा, कि मैं भी अच्छे के साथ रहना चाहता हूँ। फिर आगे कहते हैं फॉर गुड, अच्छे के लिए अच्छा, गोल्ड यानी मेरी पीठ पर जो गोल्ड की पट्टियाँ बनी हैं वो इस बात का प्रमाण है कि मैं अच्छा हूँ। एंड फॉर इविल, और बुराई के लिए मेरे पीठ पर जो पट्टियाँ बनी हैं ब्लैक कलर की, वो इस बात का प्रमाण है कि मैं ब्लैक जो वाला सीन दिखाई दे रहा है वह बुरा भी थोड़ा बहुत। एंड फिर कहते हैं कि टुनाइट, आज की रात, आई से नथिंग, मैं कुछ भी नहीं कहूँगा। कुछ भी नहीं कहूँगा मतलब ना अटैक करूँगा, ना गुर्राऊँगा, ना दहाड़ूंगा, और केवल इतना कहूँगा कि you can scratch my back, तुम मेरे पास बैठ के मेरी पीठ को खुजला सकते हो। यानी किसी दोस्ती को अगर करना चाहते हैं तो उसको थोड़ा सा सुख देना पड़ेगा और वो भी आपके साथ वैसा ही बिहेव करेगा जैसा आप उससे चाहते हैं। तो ये पोएम थी केकी एन दारूवाला ने लिखी हुई, और I hope कि पोएम आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न हो रहा है, कोई भी पॉइंट ऐसा समझ में नहीं आया है, तो वीडियो को रिवाइंड करके आप फिर से एक बार देख लें। जो भी डिफिकल्ट वर्ड्स हैं उन्हें आप नोट अपने पास ज़रूर कर लें। इस पोएम से आपको काफ़ी हेल्प होने वाली है वर्ड मीनिंग के थ्रू। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।